जब आब भक्ती कहते हो, तो क्या भक्ती से सिर्फ पूजा करना का मतलब होता है? भक्ती जो शब्द है, भजन जो शब्द है भज धातू से बना है, भज माने to join something, जोड़ना किसी चीज़ को, क्या जोड़ना? अपने जीवन के हर क्रिया को, हर कर्म को भगवान से जोड़ देना, मैं खा रहा हूं, तो मैं पहले उनको खिलाऊंगा, मैं पहले उनको याद करूँगा, मैं कई घुमने भी जा रहा हूं, जैसे बहुत सारे लोग जाते हैं, साथ मैं अपनी ठाकुजी ले करके जाते हैं, म मैं कुछ अच्छा पहेन रहा हूं तो पहले भग्वान को याद करूज़ा हुआ हैमारे जो पांच कृआए होती है। उन सबसे जो भगवान को याद करता, भजता हो बगती, पुजा अलग छीज़ है । पूजा कर्मकांड के अनुसार जो विढवधान है मैं हमेशा कहते हूँ पूझा करने के लिए तो दो रुपे में भी पूझा हो सकती है लेकिन भजन करने के लिए या भगवान से प्रेम करने के लिए पूरा जीवन लगाना पड़ता है क्योंकि वो सस्ती चीज नहीं, क्योंकि वहां मन का मामला है, वो external नहीं है कि आप बजार से कुछ ले आए, दे दिया भगवान को, भगवान खुश हो गए, वहां आपको मन से जुड़ना पड़ता है, तो भक्ती से मेरा मतलब है कि मुझे इस बात का एहसास हो कि मैं जो कर र करते हैं, लेकिन हम future में सोचते हैं बस म्रत्यू से पहले पहले वाला जो जीवन यह फ्यूचर प्लानिग पर भक्ती क्या है म्रत्यू के बाद म्रत्यू के पहले दोनों का प्लान जो होता वो भक्ती होता